नेक्स्ट टॉपिक है हमारा Deep Foundation. Deep Foundation बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है। अभी आप लोगों को देखिए shallow foundation, shallow foundation basically अगर बात करें तो शैलो फाउंडेशन और डीप फाउंडेशन की बात करें तो डीप फाउंडेशन ज़्यादा लोड बियर करता है as compare to shallow foundation, ठीक है। अब है क्या कि कंडीशन की बात करते हैं कि सॉइल इन दोनों में सॉइल जो कहा जाता है कि अगर बुरा कंडीशन वाला सॉइल है, एकदम बुरा कंडीशन की लोड को बियर ही नहीं कर सकता है, तो वहाँ पे हम लोग कौन सा फाउंडेशन देंगे, डीप फाउंडेशन देंगे। क्यों? क्योंकि डीप फाउंडेशन ना कहीं ना कहीं एक हार्ड स्ट्राटा तक जाता है, ठीक है ना, उसको हम इतना डीप तक लेके जाते हैं जहाँ तक हमें हार्ड स्ट्राटा मिल जाए, ठीक है ना। कोई रॉक वॉक पे जा करके हम इसको क्या करते हैं, प्लेस्ड करते हैं कि वो क्या करे, पूरा स्ट्रक्चर का लोड बियर कर सके, ठीक है ना। शैलो फाउंडेशन का डेप्थ कम होता है, डीप फाउंडेशन का डेप्थ ज्यादा होता है, ठीक है। इन दोनों में यही मेन डिफरेंस है। तो बात करते हैं इसमें क्या लिखा हुआ है कि deep foundation is required to carry load from a structure through weak compressive soil और fill on to stronger and less compressible soil और रॉक एट डेप्थ। मतलब कि अगर आप कोई भी फाउंडेशन बना रहे हैं तो इसका क्या होगा, और अगर वो डीप फाउंडेशन है तो सबसे पहली बात क्या है कि इसका जो गहराई होगा वो क्या होगा, ज्यादा होगा। तो अगर हम बोलें कि ये है हमारा ग्राउंड सरफेस, ग्राउंड सरफेस, तो ये क्या कहलाता था, डेप्थ ऑफ फाउंडेशन, याद होगा आपको डीएफ, डेप्थ ऑफ फाउंडेशन, और ये क्या होता है, बेस ऑफ फाउंडेशन, ठीक है ना, डेप्थ ऑफ फाउंडेशन और बेस ऑफ फाउंडेशन। तो कौन बड़ा है, डेप्थ ज्यादा है इसके चौड़ाई से, ठीक है ना, चौड़ाई से ज्यादा है डेप्थ, तो ये हो जाएगा डीप फाउंडेशन कहेगा। अब बात करते हैं क्या कि मान के चलिए ये सॉइल है, जो ऊपर का सॉइल है वो क्या है, वीक सॉइल और, और क्या है, लेस कंप्रे-, मोर कंप्रेसिबल, है ना, मोर कंप्रेसिबल सॉइल है, ठीक है। यहाँ का सॉइल क्या है, वीक है सॉइल है और मोर कंप्रेसिबल सॉइल है, कि मतलब थोड़ा भी दबाएँगे तो बहुत ज्यादा दब जाएगा, मोर कंप्रेसिबल है। तो इसको हम कहाँ तक लेके जा रहे हैं, वीक सॉइल और मोर कंप्रेसिबल सॉइल से लेकर के यहाँ तक लेके आ रहे हैं। ये क्या है, लेस कंप्रेसिबल सॉइल और रॉक, रॉक भी आ सकता है, समझ रहे हैं ना। तो हम लोग कहाँ से लेके जा रहे हैं, वीक सॉइल और मोर कंप्रेसिबल सॉइल से लेस कंप्रेसिबल सॉइल तक लेके आ जा रहे हैं, मतलब हार्ड सॉइल तक हम लेके आ रहे हैं इसको, क्या डीप फाउंडेशन को, ठीक है। तो बात करते हैं कि यहाँ का जो लोड है, यहाँ का जो लोड है, ये जो भी लोड आ रहा है, मान के चलिए ये क्यू आ रहा है लोड, तो क्यू लोड को हम कहाँ दे रहे हैं, <coughs> कहीं ना कहीं मिट्टी में दे रहे हैं। तो इसका रेसिस्टेंस आपको कहाँ से कहाँ तक मिलेगा? अगर रेसिस्टेंस बात करें तो यहाँ पे दोनों रेसिस्टेंस मिलता है, इसको कहते हैं, ये लिखेगा बेस रेसिस्टेंस, बेस रेसिस्टेंस, और हमें साइड से भी मिलता है, इसको क्या नाम दिया गया है, साइड रेसिस्टेंस, ठीक है ना। इसको क्या मिला है, बेस रेसिस्टेंस भी मिला है और साइड रेसिस्टेंस, मतलब क्या है कि सॉइल और इस जो फाउंडेशन, इन दोनों के बीच में फ्रिक्शन भी क्या कर रहा है, काम कर रहा है, और उसको क्या करके रखा है, बियर कर रहा है, मतलब लोड को। तो यहाँ पे कह रहा है क्या कि इंपॉर्टेंट बात है क्या कि वीक कंप्रेसिबल सॉइल से लेकर के कहाँ तक लेके जा रहे हैं, stronger and less compressible soil तक, ठीक है ना। यहाँ पे लेस कंप्रेसिबल सॉइल और रॉक है, और इसको क्या कहते हैं, स्ट्रॉन्गर सॉइल। ये वीक सॉइल है, ये स्ट्रॉन्ग सॉइल है, ठीक है। यहाँ तक हम लेके आए हैं। Deep foundation are founded too deeply below the finished ground surface for their base bearing capacity. मतलब कि हम इसको इतना डीप तक लेके जाते हैं कि जो यहाँ पे जो सॉइल है वो सारा बियर कर सके ऊपर के लोड को, ठीक है ना। कि जो भी है कि इसका बेस बियरिंग कैपेसिटी सबसे नीचे लेकर के आते हैं कि उसको कुछ ना कुछ बियरिंग कैपेसिटी मिले, ठीक है ना। मिले मतलब इस सॉइल को जाकर के एकदम स्टार्टा ही चेंज हो जाता है, ठीक है ना। स्टार्टा चेंज कर करके हम लोग यहाँ तक आते हैं। तो यहाँ पे लिखिएगा कितना गहराई होना चाहिए, तो एज पर तरजागी, एज पर तरजागी DF upon, DF upon B greater than 1 है, ठीक है ना। हमेशा मतलब क्या हो जाएगा, डेप्थ ज्यादा होगा विड्थ से, ठीक है। तो as per Skempton, as per Skempton DF upon B क्या होता है, ग्रेटर देन 2.5। क्या अढ़ाई गुना से ज्यादा होता है क्या डेप्थ, कि जितना चौड़ाई होगा उसका ढाई इंटू करिए, जितना चौड़ाई होगा इंटू 2.5 करिए, उससे भी ज्यादा इसका डेप्थ होगा, समझ रहे ना, उससे भी ज्यादा क्या होगा, डेप्थ होगा, एज पर स्केम्पटन के द्वारा कहा गया है। तो ये चीज रखना है क्या डीप फाउंडेशन में। और इसमें क्या होगा, एक इंपॉर्टेंट बात यहाँ पे लिख लीजिएगा कि डीप फाउंडेशन में गहराई ज्यादा है तो ये हम क्या लेगा कि it gives side resistance as well as base resistance, ठीक है ना। ये साइड के साथ साथ बेस रेसिस्टेंस भी देता है, ये भी टॉपिक में लिख लीजिएगा। तो यहाँ पे बात है क्या कि सैलो फाउंडेशन हम लोग बना रहे थे, सैलो का क्या क्या अलग अलग पार्ट पर है, ठीक है। सैलो पूरा कंप्लीट किया, तो सैलो में एक चीज तो पता था कि जितना आप चौड़ाई दे रहे थे, जितना आप चौड़ाई दे रहे थे उससे कम ही गहराई दे रहे थे, उसका जो डेप्थ था वो कम था, ठीक है ना, और चौड़ाई ज्यादा था। यहाँ पे क्या है कि डेप्थ ज्यादा है, चौड़ाई कम है। और ये क्यों देना पड़ गया? क्योंकि आपका वीक सॉइल था, वीक सॉइल था। अगर यहाँ फाउंडेशन बनाते, इस लेवल पे बनाते तो सॉइल हमारा स्ट्रक्चर नहीं झेल पाता, इसीलिए हम इसको लेके यहाँ तक गए कि जहाँ पे एक हार्ड स्टार्टा मिले, रॉक मिल जाए, वहाँ तक हम लेके गए। तो हमें ये पता चल गया कि ये ज्यादा है, ये क-, ये ज्यादा है, ये कम है। अब इन दोनों में रिलेशन कौन दिया? तरजागी दिया और स्केम्पटन दिया। तो एज पर तरजागी, तरजागी बोला डी एफ अपॉन बी, मतलब यहाँ पे क्या है, बी एफ लिख दीजिए यहाँ पे। तो D F upon B F क्या है, ग्रेटर देन 1, और यहाँ पे D F upon B F greater than 2.5 कौन दिया, स्केम्पटन दिया और तरजागी दिया। ये दोनों कंडीशन लिख दीजिएगा, सही हो जाएगा। और इसमें एक चीज और क्या है कि ये साइड रेसिस्टेंस और बेस रेसिस्टेंस दोनों देता है, ठीक है ना, साइड रेसिस्टेंस और बेस रेसिस्टेंस दोनों देता है। अब इसका अगर हम टाइप बात करें तो टाइप हमने पढ़ा है, लिखा भी है कि दो तरह का होता है मेनली, ऐसे तो एक फुटिंग भी होता है, लेकिन मेन क्या क्या होता है आपका पाइल फाउंडेशन और वेल फाउंडेशन, ठीक है ना। पाइल फाउंडेशन, वेल फाउंडेशन इनके टाइप्स हैं, अभी हम लोग वो देखेंगे नेक्स्ट वीडियोस में, ठीक है। तो यहाँ तक अभी आप लोग देख लीजिए, नेक्स्ट टॉपिक आपका वही है, pile foundation and deep foundation. Next हमारा डीप फाउंडेशन में क्या है टॉपिक, डीप फाउंडेशन के टाइप्स के बारे में। डीप फाउंडेशन क्या होता है वो हमने देखा, अब उसके टाइप्स के बारे में देखते हैं। टाइप्स ऑफ डीप फाउंडेशन, तो मेनली क्या है, pile foundation and well foundation, ठीक है। टाइप्स एक तो पियर फाउंडेशन भी होता है, लेकिन मेनली आप लोगों को पाइल एंड वेल फाउंडेशन ही पढ़ना है, ठीक है। तो इसके अंदर पाइल फाउंडेशन क्या होता है वो तो पहले समझते हैं क्या कि a pile foundation is a kind of deep foundation can be defined as a cylinder column, cylindrical column type का होता है, और long cylinder made of material such as concrete और स्टील, मतलब वो जो मटेरियल बना हुआ है कंक्रीट का बन सकता है या तो फिर स्टील का होगा, which are used to support the structure and transfer the load at the desirable depth, desired depth either by end bearing और स्किन फ्रिक्शन, ठीक है। तो आपका मेन मकसद क्या है पाइल फाउंडेशन का, कि वो स्ट्रक्चर का लोड, पहले तो वो बना हुआ क्या है, सर्कुलर शेप का बना हुआ है, पहली बात। दूसरा क्या है कि उसका जो डेप्थ होता है, उसका जो डेप्थ होता है वो चौड़ाई से तीन गुना से ज्यादा होता है, ढाई गुना जो तीन गुना होता है उससे ज्यादा होता है। और एक बात है कर रहा है क्या कि वो सारे स्ट्रक्चर का लोड ट्रांसफर करता है डिजायर्ड डेप्थ पर, मतलब कि वो एक जो कहा जाता है कि लोड अगर हम थोड़ा सा उस, जैसे कि स्ट्रक्चर बन रहा है, ठीक है, अब स्ट्रक्चर का फाउंडेशन है, और फाउंडेशन अगर बाय the way हम शैलो दे रहे हैं तो इतना जाहिर सी बात है कि थोड़ा ही डेप्थ पे आपका सॉइल का स्टाटा, हार्ड स्टाटा मिल रहा है कि वो हल्के ही डेप्थ पे सारा लोड को बियर कर सकता है। लेकिन ऐसा सिचुएशन आ जाए कि जो जस्ट उसके नीचे वाला जो मिट्टी है वो कैपेबल नहीं है, तो हमें क्या करना होगा, और डेप्थ तक जाना होगा। तो और डेप्थ तक जाने के लिए हम लोग कौन सा फाउंडेशन यूज करेंगे, पाइल फाउंडेशन करेंगे। तो ट्रांसफर द लोड मतलब पूरे स्ट्रक्चर का लोड ट्रांसफर कर देता है कहाँ पे, कोई भी सॉइल हार्ड स्टाटा पे जहाँ पे वो स्टेबल हो सके, ठीक है। Either by end bearing and skin friction, ये इंपॉर्टेंट है। End bearing and skin friction का ये मतलब हो गया कि पहले तो हम ये डायग्राम देख लेते हैं कि कोई भी नॉर्मली कोई भी अगर हम डायग्राम बना ले, ठीक है, फाउंडेशन का ही, तो अगर ये हम क्या कर रहे हैं, साइड व्यू देख रहे हैं कि यहाँ पे मान के चलिए ये फाउंडेशन है, यहाँ पे एक दो तीन चार, ठीक है, फाउंडेशन जा रहा है नीचे, पाइल फाउंडेशन है ये, पाइल फाउंडेशन इसी को कहते हैं कि वो क्या कर रहा है, वो बिल्कुल डेप्थ तक जा रहा है, ठीक है। तो ये कह रहा है कि कोई भी फाउंडेशन हम लोग कहाँ दे रहे हैं, मतलब डिजायर्ड डेप्थ पे, बहुत ज्यादा डेप्थ पे, तो भी ये जो लोड बियर कर रहा है दो तरीके से होता है। एक होता है क्या, एंड बियरिंग, ठीक है, और एक होता है क्या, स्किन फ्रिक्शन। स्किन फ्रिक्शन मतलब इसके साइड साइड से जो फ्रिक्शन लग रहा है, ये क्या नाम दिया गया है, स्किन फ्रिक्शन, ठीक है। तो क्या कह रहा है कि कंक्रीट और steel which are used to support the structure and transfer the load at desired depth either by end bearing और स्किन फ्रिक्शन, ठीक है। ये बात कह रहा है क्या कि एंड बियरिंग और स्किन फ्रिक्शन दोनों से, एंड बियरिंग और स्किन फ्रिक्शन दोनों से वो क्या करता है, सपोर्ट करता है, ठीक है।
नेक्स्ट पैराग्राफ है क्या, pile foundation are used for large structure and in situation where the soil at shallow depth is not suitable to resist excessive settlement. मतलब कि आपका जो भी फाउंडेशन के जस्ट नीचे वाला जो मिट्टी है वो क्या है, वो उस लायक नहीं है कि इस लोड को वो क्या करे, बियर कर सके, ठीक है। इसीलिए हम लोग क्या, कौन सा फाउंडेशन यूज करते हैं, पाइल फाउंडेशन यूज करते हैं। तो इसमें हम लोग को क्या-क्या देखना है कि पाइल फाउंडेशन किस सिचुएशन में यूज करते हैं, ठीक है ना। एक तो ये टॉपिक पढ़ेंगे, उसके बाद टाइप्स ऑफ पाइल फाउंडेशन, ठीक है ना, कि कितने टाइप्स है पाइल फाउंडेशन के, ये सारा कुछ। तो पाइल फाउंडेशन में इतना समझ में आ गया क्या कि एक डिजायर्ड डेप्थ पे लेके जाते हैं और उसका एक डायग्राम अगर होगा तो ऐसे आप लोग बना लीजिएगा फटाफट इसमें। और ये क्या कहता है, इसको कहते हैं पाइल फाउंडेशन, इसका नाम क्या है, पाइल फाउंडेशन, ठीक है। इसको लिख करके और फिर हम लोग नेक्स्ट हमारा जो भी टॉपिक होगा कि हम कौन से सिचुएशन में इसको हम यूज करें, इतना लिख लीजिए, उसके बाद हम लोग देखते हैं। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है क्या कि when to use pile foundation, आप कौन से ऐसे सिचुएशन में पाइल फाउंडेशन यूज करिएगा। तो देखते हैं हम लोग कि इसका आंसर क्या हो सकता है। ध्यान से आप लोग समझिएगा, हर एक लाइन को हम लोग समझते जाएँगे कि पाइल फाउंडेशन कहाँ कहाँ यूज करेंगे। सबसे पहला पॉइंट, ठीक है ना, फर्स्ट पॉइंट की बात करें तो हम लोग कहते हैं when the ground water table is high, when the ground water table G W T is high, ठीक है, मतलब ग्राउंड वाटर टेबल हाई है। इसका ये मतलब हो गया कि ग्राउंड वाटर टेबल जब ऊपर में है, शैलो डेप्थ पे है, तो क्या आप वहाँ पे फाउंडेशन बना सकते हैं? क्या नहीं बना सकते हैं। क्यों नहीं बना सकते? क्योंकि वो तो पानी है, पानी तो लोड बियर करेगा नहीं, तो वहाँ पे हम लोग क्या यूज करेंगे, पाइल फाउंडेशन यूज करेंगे, ठीक है, जहाँ पे वाटर टेबल बहुत ज्यादा हाई है, ठीक है। Second, heavy, heavy, heavy and non uniform load, form load <clears throat> from superstructure are imposed, from superstructure are imposed. मतलब जब ग्राउंड वाटर टेबल हाई है, ये तो समझ में आया, क्यों? क्योंकि उस डेप्थ पे हम क्या कर सकते हैं, डायरेक्ट फाउंडेशन नहीं बना सकते, हमको बहुत ज्यादा नीचे डेप्थ पे लेके जाना होगा, जब तक कोई हार्ड स्टार्टर ना आ जाए वहाँ तक हम ले उसको लेके उसको फिक्स करना पड़ेगा। नेक्स्ट है क्या कि हेवी आ रहा है और नॉन यूनिफॉर्म लोड आ रहा है, घर पे बहुत ज्यादा लोड है, तब पाइल फाउंडेशन यूज करिए, और नॉन यूनिफॉर्म है मतलब एक तरफ बहुत ज़्यादा एक तरफ बहुत कम, तब जाकर के आप पाइल फाउंडेशन भी यूज कर सकते हैं। दोनों केस में ये यूज करेगा। बहुत इंपॉर्टेंट बात है, यही चीज़ समझना होता है एज अ इंजीनियर कि आप कौन सा फाउंडेशन प्रेफर करिएगा, ठीक है। आपको हर एक सिचुएशन का, हर एक फाउंडेशन के बारे में पता होना चाहिए डीपली। देखिएगा पैसा का है कि other type of, other type of foundation are costly, are costly और नॉट फीजिबल, और नॉट फीजिबल, ठीक है। मतलब कि कोई अदर जो भी हम कह रहे हैं, जो भी other type of foundation use कर रहे हैं, वो बहुत महँगा पड़ रहा है या फिर वहाँ पे वो बेस्ट नहीं सूट कर रहा है, तो वहाँ पे हम लोग क्या देंगे, पाइल फाउंडेशन देंगे, ठीक है। नेक्स्ट आपका when the soil at shallow depth is compressible, when the soil at shallow depth is compressible, मतलब कि जो शैलो डेप्थ पे है मिट्टी, जो जस्ट डेप्थ पे मिट्टी है वो क्या है, कंप्रेसिबल है, मतलब वो ज्यादा दबता है। तो आप अगर वहाँ बना दीजिएगा फाउंडेशन तो जैसे जैसे लोड बढ़ेगा वैसे वैसे दबना स्टार्ट हो जाएगा, और बनने के बाद अगर सॉइल दब रहा है तो फिर हमारा फेलियर हो सकता है। तो इससे अच्छा है क्या कि आप क्या कर दीजिए, पाइल फाउंडेशन दे दीजिए। सॉइल का बहुत ज्यादा रोल नहीं रहता है पाइल फाउंडेशन में। फिफ्थ में क्या है, when there is a canal और deep drainage near the foundation, मतलब घर के आसपास कोई नाला केनाल वगैरह यूज है तो वहाँ भी यूज करते हैं। When there is, when there is a canal, a canal और deep drainage, deep drainage system near the structure, system near the structure, ठीक है, क्योंकि आसपास कैनाल हो और डीप ड्रेनेज सिस्टम हो तब जाकर के हम लोग क्या करेंगे, पाइल फाउंडेशन देंगे। नेक्स्ट हमारा क्या है, सिक्स्थ पॉइंट, सिक्स पॉइंट क्या है, when the soil excavation is not possible, when the soil excavation is not possible, not possible upto the desired depth, up to the desired depth, desired depth due to poor soil condition, due to poor soil condition. मतलब समझिएगा, ये इंपॉर्टेंट है कि आप एक्सकवेशन नहीं कर रहे हैं, जब एक्सकवेशन पॉसिबल नहीं है डिजायर्ड डेप्थ तक का, मतलब हम ये कहना चाह रहे हैं कि आप, आप सबसे बड़ी बात क्या है कि आप फाउंडेशन तो बना लीजिएगा, ठीक है, लेकिन पाइल फाउंडेशन बनाने के लिए आप पाइल फाउंडेशन अभी नहीं प्रेफर कर रहे हैं। अभी आप मान के चलिए कि कोई भी सैलो फाउंडेशन आप देना चाह रहे हैं, तो उसके लिए सबसे पहले हम लोग जहां तक की डायग्राम याद होगा आपको, गड्ढा करते हैं, ठीक है। तो ये जो डेप्थ है वो किस पे डिपेंड करता है, वो ये जो डेप्थ है वो किस पे डिपेंड करता है कि भाई इसके ऊपर कितना लोड आने वाला है, उस पे डेप्थ डिपेंड करेगा, ठीक है। तो हम बोल रहे हैं क्या कि बहुत ज्यादा लोड आने वाला है, बहुत ज्यादा लोड आने वाला है, तो कहीं ना कहीं हमें बहुत ज्यादा डेप्थ करना होगा, बहुत ज्यादा डेप्थ देना पड़ेगा, और ये पॉसिबल नहीं है ड्यू टू आसपास कोई स्ट्रक्चर हो, कोई पहाड़ हो, कोई माउंटेन हो, कुछ भी हो, ऐसा स्ट्रक्चर हो, यहाँ बिल्डिंग रहेगा तो इतना ज्यादा आप गड्ढा यहाँ नहीं दे सकते क्योंकि ये फेलियर हो जाएगा। तब भाई आप इसको भी बचाना है, इस बिल्डिंग को भी बचाना है और यहाँ फाउंडेशन भी देना है, ठीक है। तब आप लोग क्या करिएगा उस सिचुएशन में, उस सिचुएशन में हम लोग क्या करते हैं, पाइल फाउंडेशन देते हैं कि हमें गड्ढा करने का जरूरत ही नहीं है, हमें गड्ढा करने का ज्यादा जरूरत ही नहीं है। थोड़ा बहुत हम लोग क्या किए, फाउंडेशन का एक हल्का सा एक ये दे दिए कि वो अपर लेयर हट जाए, उसके बाद ड्रिलिंग करना स्टार्ट कर देते हैं, ठीक है ना। ड्रिल करके निकाल देते हैं मिट्टी, ड्रिल करके यहाँ से क्या कर देते हैं, यहाँ से मिट्टी निकाल दिए, और मिट्टी निकालने के बाद फिर इसके अंदर हम लोग क्या करते हैं, कंक्रीटिंग कर देते हैं। कंक्रीटिंग कर देंगे तो फिर क्या हो जाएगा, पाइल फाउंडेशन की तरह वर्क करेगा। तो ये चीजें हम लोग किसमें करते हैं, पाइल फाउंडेशन में, कि आपको एक्सकवेशन का ज्यादा जरूरत नहीं है, ठीक है ना। तब जाकर के हम लोग when the soil excavation is not possible upto the desired depth due to poor soil condition, जो भी सॉइल का कंडीशन पुअर है इस वजह से हम एक्सकवेशन नहीं कर सकते हैं, तो वहां पे क्या देंगे, पाइल फाउंडेशन देंगे, ठीक है। तो ये सारे कुछ मेन मेन इसमें पॉइंट्स है, एक दो और पॉइंट है, लेकिन अगर कहा जाए कि पांच छह पॉइंट अगर लिख लीजिएगा तो काफी है। एक और पॉइंट है क्या, when it is it become impossible to keep the foundation trench dry by pumping or any other measure to heavy inflow seepage। मतलब क्या हो गया कि एक ऐसा कोई सिचुएशन है मिट्टी पे कि आप लोग का क्या है कि कोई बारिश का पानी है, ठीक है ना, सीपेज हुआ मिट्टी के अंदर गया, तो स्टार्टिंग का जो होता है ना मिट्टी, स्टार्टिंग स्टार्टिंग जो अपर लेयर होता है वहां पे क्वांटिटी ज्यादा होता है पानी का, ठीक है, वहां पे पॉइंट पानी का ज्यादा क्वांटिटी है, तो वहां पे हम लोग का फाउंडेशन काम नहीं करेगा। मतलब आसपास कोई ऐसा रीजन है कि जहां पे सीपेज हो रहा है, बहुत ज्यादा पानी वहां पे इकट्ठा हो रहा है, तो वहां पे हम लोग क्या करेंगे, इन फ्यूचर भी तो वहां पे पानी आएगा, ऐसा नहीं है कि घर बनाने के बाद वहां पे सीपेज नहीं होगा, ऐसा तो नहीं है। तो वहां पे जब सीपेज होने का पॉसिबिलिटीज है तो हम लोग क्या करेंगे, पाइल फाउंडेशन ही दे दीजिए कि बाद में पानी आए भी तो हमें कोई फर्क ना पड़े, ठीक है। तो ये सारा कुछ मेन है इसके अंदर, इतना लिख लीजिएगा कि when to use pile foundation, ये इंपॉर्टेंट है पाइल फाउंडेशन का। और नेक्स्ट हमारा लास्ट क्या है इसका, टाइप ऑफ पाइल फाउंडेशन, कि फाउंडेशन भी है तो कितने तरीके के फाउंडेशन है। अब जो टाइप है ना वो थोड़ा सा ये हो जाता है लेंदी, इसलिए हो जाएगा क्योंकि टाइप आप अलग-अलग बेसिस पे डिफाइन करिएगा कि, कि भाई उसका वर्किंग, वर्किंग के हिसाब से कैसा टाइप है, ठीक है। उसके बाद क्या है, जो मटेरियल आप यूज कर रहे हैं, हो सकता है लकड़ी का बना हो, हो सकता है स्टील का, हो सकता है कंक्रीट का, तो on the basis of material उसको हम बांट देंगे, on the basis of use उसको बांट दें, बांट देंगे, on the basis of installation उसके हिसाब से। तो पहले हम लोग सारा नाम देखेंगे, वो इंपॉर्टेंट है, ठीक है। चलिए।